नमस्कार जोहार, मैं याचना जायसवाल, आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की झारखंड की तमाम बड़ी खबरों को। बापू की एक जयंती आज, राज्यपाल और सीएम ने किया श्रद्धा सुमन अर्पित। देश भर में आज गांधी जयंती मनाई जा रही है। 2 अक्टूबर को हर साल महात्मा गांधी की जयंती मनाई जाती है। इस बार देश बापू की एक जयंती मना रहा है। आज पूरा देश महात्मा गांधी को उनकी एक जयंती पर श्रद्धांजलि अर्पित कर रहा है। इस कड़ी में झारखंड के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन और मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को श्रद्धा सुमन अर्पित की। राज्यपाल और सीएम आज गांधी जयंती के अवसर पर मोरहाबादी मैदान स्थित बापू वाटिका पहुंचकर राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर उन्हें श्रद्धा सुमन अर्पित कर नमन किया। मौके पर बापू वाटिका स्थित महात्मा गांधी प्रतिमा स्थल पर भजन मंडली के कलाकारों ने बापू के प्रिय भजन तथा रामधुन प्रस्तुत किए। इस अवसर पर प्रेस मीडिया के प्रतिनिधियों को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री ने कहा कि देश के लिए आज ऐतिहासिक दिन है। हम सभी लोग आज राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की जयंती बड़ी शिद्दत और उमंग के साथ मना रहे हैं। आज यह प्रण लेने का दिन है कि किस प्रकार हम सभी लोग राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के विचार, आदर्श, मार्गदर्शन तथा उनका संदेश स्वच्छ मन, स्वच्छ सोच तथा स्वच्छ समाज की परिकल्पना को साकार करें। मुख्यमंत्री ने कहा कि राष्ट्रपिता महात्मा गांधी विलक्षण प्रतिभा के धनी थे। हम सभी देशवासियों को इस बात का गर्व होना चाहिए कि राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जैसा व्यक्तित्व हमारे देश ने पाया था। बापू के विचारों का अनुसरण करते हुए हमें त्याग और समर्पण की भावना से कार्य करने की आवश्यकता है, तभी सुखी और एवं समृद्ध समाज की परिकल्पना पूरी होगी। मोरहाबादी हॉकी स्टेडियम पहुंचे सीएम हेमंत, एशियन महिला हॉकी चैंपियनशिप को लेकर किया निरीक्षण, दिए कई निर्देश। रांची की मेजबानी में अक्टूबर में एशियन महिला हॉकी चैंपियनशिप होने जा रहा है। इस चैंपियनशिप को लेकर मोरहाबादी के मरांग गोमके जयपाल सिंह मुंडा एस्ट्रोटर्फ स्टेडियम को रेनोवेशन चल रहा है। आज मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने इसकी हॉकी स्टेडियम का निरीक्षण किया। निरीक्षण के दौरान उन्होंने स्टेडियम की व्यवस्था से जुड़े कई अहम दिशा निर्देश दिए। मुख्यमंत्री ने कहा कि मरांग गोमके जयपाल सिंह मुंडा एस्ट्रोटर्फ स्टेडियम में खिलाड़ियों एवं दर्शकों के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर की सुविधाएं प्रदान करना राज्य सरकार की प्राथमिकता है। झारखंड के कई हिस्सों में आज भी भारी बारिश, वज्रपात और भारी बारिश से रहे सावधान, मौसम विभाग ने जारी किया अलर्ट। झारखंड के कई जिलों में लगातार बारिश हो रही है। मौसम विभाग ने आज भी ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। राज्य के ज्यादातर हिस्सों में आज भी रुक रुक कर बारिश हो रही है। जिन जिलों में शाम तक भारी बारिश की संभावना जाहिर की गई है, उनमें लोहरदगा, गुमला और सिमडेगा शामिल हैं। इसके साथ ही गढ़वा, पलामू, चतरा और लातेहार में भी भारी बारिश की संभावना जाहिर की गई है। राज्य में वज्रपात को लेकर खतरा बना हुआ है। कई जिलों में वज्रपात की खबरें आई हैं। जामताड़ा में वज्रपात से एक ही परिवार के चार लोगों की मौत हो गई है।
मौसम विभाग ने भारी वर्षा और वज्रपात से सुरक्षित रहने के लिए अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग ने वज्रपात से सावधान रहने की अपील की है। भारी बारिश और वज्रपात के समय पेड़ या बिजली के खंभों के नीचे खड़े न रहने की सलाह दी है। मौसम विभाग ने राज्य के कई जिलों में वज्रपात और भारी बारिश की संभावना जाहिर की है। मौसम विभाग ने 4 अक्टूबर तक के लिए अलर्ट जारी किया है। 4 अक्टूबर तक राज्य में येलो अलर्ट जारी है। राज्य के कई हिस्सों में बारिश की संभावना है। एक दिन बाद मिला नाले में बहा युवक का शव। हाथमा सरई टांड पुलिया में बह गया था युवक, जारी रहा सर्च अभियान, सुबह मिली सफलता। लालपुर थाना क्षेत्र के सरई टांड स्थित हाथमा नाले में बहे युवक का शव एक दिन बाद यानी आज सोमवार को मिला। शव को पोस्टमार्टम के लिए रिम्स भेजा गया है। रविवार को पानी की तेज धार में हाथमा नाले में देवप्रसाद राम नाम का युवक बह गया था। उसके बाद से ही उसकी तलाश की जा रही थी, लेकिन भारी बारिश की वजह से उसका पता नहीं चल सका और एक दिन बाद आज उसका शव बरामद किया गया है। अब तक मिली जानकारी के अनुसार देवप्रसाद नगर निगम के वेंडर मार्केट में काम करके अपना पेट पालते थे। काम करते रविवार को घर लौट रहे थे। अचानक पानी की तेज धार की चपेट में आ गए और तेज पानी उन्हें नाले की तरफ बहाकर ले गया। घटना करीब दोपहर डेढ़ बजे के आसपास की बताई गई। हाथमा सराई टांड स्थित पुलिया पर भारी बारिश की वजह से पानी भरा था। नौ लाख बच्चों को इसी माह मिलेगी साइकिल की राशि। झारखंड के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाली आठवीं कक्षा के नौ लाख छात्र छात्राओं को साइकिल की राशि पैंतालीस सौ रुपये उपलब्ध कराई जाएगी। यह राशि 2020-21, 2021-22 और 2022-23 में आठवीं में रहे छात्र छात्राओं को मिलेगी। इसके लिए आदिवासी कल्याण आयुक्त अजय नाथ झा ने कहा कि सभी जिलों के उपायुक्तों से स्कूलवार लाभान्वित होने वाले छात्र छात्राओं की जानकारी मांगी गई है। वर्तमान में पीएल खाते में इसकी राशि जमा है। लगभग 9 लाख अभ्यर्थियों को डीबीटी के माध्यम से राशि जारी करने का निर्णय लिया गया है। जिलों से विद्यालयवार छात्र छात्राओं की सूचना 15 अक्टूबर तक मांगी गई है। मिलने वाली सूचना के आधार पर छात्र छात्राओं के खाते में डीबीटी के माध्यम से राशि का भुगतान किया जाएगा। वहीं वित्तीय वर्ष 2023-24 और 2024-25 के लिए खुली निविदा के माध्यम से अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ी जाति और अल्पसंख्यक समुदाय के लगभग 6 लाख छात्र छात्राओं के बीच साइकिल वितरण करने का लक्ष्य रखा गया है। विभाग द्वारा निविदा की कार्रवाई शुरू की जा रही है। दो बहनें तालाब गई नहाने, डूबकर हुई मौत। देर शाम तक घर नहीं पहुंची बच्चियां तो परिजनों ने शुरू की तलाश, तालाब किनारे मिले कपड़े। पलामू में दो बहनों की मौत तालाब में डूबने से हो गई है। घटना नौडिया बाजार थाना क्षेत्र के मायापुर गांव की है। रविवार की रात दोनों बहनों का शव तालाब से निकाला जा सका। बच्चियों के शव का पोस्टमार्टम के लिए सोमवार को मेदिनीनगर स्थित एमएमसीएच भेजा गया। तालाब में डूबते हुए बच्चियों को किसी ने नहीं देखा था। जंगल गई फिर तालाब में नहाने लगी बच्चियां। तालाब किनारे से उनके कपड़ों के मिलने पर तालाब में उतरकर लोगों ने खोजबीन की तो दोनों को मृत अवस्था में मिली। मृत बच्चियां मायापुर गांव निवासी रमेश सिंह की बेटियां हैं।
लवली कुमारी बारह वर्षीय सातवीं और आरुषि कुमारी नौ वर्षीय तीसरी कक्षा में पढ़ाई करती थी। दोनों बहनें पिता से गांव के पास ही जंगल में खुखड़ी लेने की बात कहकर गई थीं। जंगल जाने के दौरान ही रास्ते में दोनों बहनें तालाब में नहाने चली गईं।
जोहार नमस्कार। खबरों में आगे बढ़ने से पहले आप सभी के लिए news jharkhand परिवार लेके आया है दो बड़ी खुशखबरी। आप हमारे चैनल को इतना प्यार इतना सपोर्ट दिए हैं तो हमारा भी फर्ज आप लोगों के लिए कुछ करने का बनता है। तो चलिए हम डायरेक्ट आते हैं मुद्दे पे। पहली बड़ी खुशखबरी ये है कि आप आने वाले दिनों में news jharkhand चैनल पे वीडियोस देख के भी पाँच सौ रुपए के रोज कमा सकते हैं। जी हाँ, आप सही सुन रहे हैं, पाँच सौ रुपए के रोज कमा सकते हैं हमारे वीडियोस को देख के। हमारे वीडियोस के बीच में आपको एक कूपन कोड दिखेगा, उस कूपन कोड को आप एंटर करके पाँच सौ रुपए तक जो है कैश रिडीम कर सकते हैं। दूसरी बड़ी खुशखबरी आपको ये मिलने जा रही है कि news jharkhand परिवार आप सबों के साथ मिलकर एक गिव अवे करने जा रहा है पूरे एक लाख दस हजार का। जी हाँ, पूरे एक लाख दस हजार का गिव अवे जो है करने जा रहा है और ये प्राइज जो है तिरपन लोगों के बीच वितरण किया जाएगा और इसमें कोई भी जो है दर्शक पार्टिसिपेट कर सकते हैं। जिनको नहीं पता है कि गिव अवे क्या होता है तो उनके लिए मैं बता दूं कि गिव अवे में आपको एक रुपये भी देने की जरूरत नहीं है, आपको नॉर्मल सा रजिस्ट्रेशन करना है और आप इसमें पार्टिसिपेट हो सकते हैं। इसमें सबका नाम सेलेक्ट किया जाएगा और सॉफ्टवेयर के थ्रू रैंडमली जो है तिरपन लोगों को सेलेक्ट किया जाएगा और उनके बीच प्राइज वितरण किया जाएगा। विधिवत जो फाइनल अनाउंसमेंट जो है अक्टूबर मंथ के फर्स्ट वीक में की जाएगी। ये अनाउंसमेंट से पहले जो है प्री अनाउंसमेंट है और इसमें वही लोग पार्टिसिपेट कर सकते हैं जो हमारे चैनल के सब्सक्राइबर है। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रख ले, जिससे हम जो है अक्टूबर मंथ के फर्स्ट वीक में जब ये अनाउंसमेंट करें तब ये आपके पास ये जो है वीडियोस पहुंचे और आप जो है इसमें पार्टिसिपेट होकर कैश जीत सकते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद। चलिए बढ़ते हैं फिर से खबरों की ओर।
स्कूल में ऑनलाइन हाजिरी नहीं बना पा रहे शिक्षक। झारखंड के कई सरकारी स्कूलों के शिक्षक विद्यालय से ऑनलाइन हाजिरी नहीं बना पा रहे हैं। शिक्षा विभाग इसकी स्कूल वार जांच कराएगा। इसके लिए स्कूलों में शिक्षा विभाग अधिकारियों की टीम भेजेगी। टीम देखेगी कि किन कारणों से शिक्षक ई विद्या वाहिनी में ऑनलाइन हाजिरी नहीं बना पा रहे हैं। इंटरनेट कनेक्टिविटी से लेकर अन्य कारणों की तलाश की जाएगी और उसकी अल्टरनेट व्यवस्था भी की जाएगी। बता दें कि राज्य के कई जिलों के स्कूलों से ई विद्या वाहिनी पोर्टल में हाजिरी नहीं बनाए जाने की शिकायत मिल रही है। ये स्कूल सुदूरवर्ती इलाकों में स्थित हैं। ऐसे में शिक्षा विभाग जिलावार अधिकारियों को भेजेगी। पहले चरण में गोड्डा, पोड़ैयाहाट, महागामा प्रखंडों में अधिकारियों को भेजा गया। अधिकारियों को जांच कर अपनी रिपोर्ट देनी है। वहीं दूसरे जिलों में अधिकारियों को भेजा जाएगा और उसकी रिपोर्ट देनी होगी। तेज बुखार से तीन लोगों की मौत, स्वास्थ्य विभाग ने कहा वजह डेंगू नहीं, मलेरिया के रोगी मिलने से भी इनकार। धनबाद में डेंगू के मामले हर दिन सामने आ रहे हैं। डेंगू की पहले मरीज की पुष्टि स्वास्थ्य विभाग ने 9 सितंबर को की थी। 23 दिनों के अंदर अब तक 42 डेंगू के मरीजों की पुष्टि की गई है। राहत की बात यह है कि इसमें 41 मरीज पूरी तरह से स्वस्थ होकर अपने घर लौट गए हैं, जबकि एक संक्रमित मरीज निर्मल महतो मेडिकल कॉलेज एवं अस्पताल के आइसोलेशन वार्ड में भर्ती है। स्वास्थ्य विभाग की एक टीम ने जाकर मरीज की जांच की। मरीज की स्थिति फिलहाल ठीक है। इधर उपायुक्त के निर्देश पर स्वास्थ्य विभाग की ओर से लगातार विभिन्न इलाकों में कंटेनर सर्वे और जागरूकता अभियान चलाया जा रहा है। गिरिडीह के हीरोडीह में मुस्लिम स्कूल संचालक ने नाबालिग युवती से किया दुष्कर्म, धर्म परिवर्तन का भी बनाया दबाव, हुआ गिरफ्तार। हीरोडीह थाना इलाके में मुस्लिम समुदाय के एक स्कूल संचालक सोनू एजाज पर हिंदू नाबालिग युवती के साथ दुष्कर्म कर वीडियो बनाने का मामला सामने आया है। आरोपी शिक्षक सोनू एजाज को पुलिस ने ग्रामीणों के सहयोग से गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस के अनुसार ग्रामीणों ने आरोपी शिक्षक को नाबालिग युवती के साथ एक कमरे से आपत्तिजनक स्थिति में पकड़ा। इस कमरे को आरोपी ने किराए पर ले रखा था। बताया जा रहा है कि इस कमरे में सोनू एजाज पहले भी कई लड़कियों को ला चुका था। पुलिस ने इस कमरे से कई आपत्तिजनक सामानों को बरामद किया है। पुलिस के अनुसार नाबालिग युवती से उसका संपर्क उसी वक्त हुआ था जब वो स्कूल चलाया करता था और उसी वक्त आरोपी ने उसके साथ दुष्कर्म किया था। आरोपी ने उसका वीडियो भी बनाया और इस वीडियो को वायरल करने की धमकी देते हुए धर्म परिवर्तन कर शादी करने का दबाव बनाता रहा। आरोपी शिक्षक सोनू एजाज पचम्बा थाना इलाके का रहने वाला है और हिरोडिया में प्राइवेट स्कूल चलाता था। बताया जा रहा है कि ग्रामीणों ने जब दोनों को पकड़ा तो उस समय पीड़िता ने अपनी पहचान मुस्लिम लड़की के रूप में की, लेकिन थाने में हुई पूछताछ में नाबालिग की पहचान हिंदू युवती के रूप में हुई है। आईआईटी आईएसएम धनबाद ने गांधी जयंती पर निकाली साइकिल रैली, जूट के थैले का उपयोग करने का दिया संदेश। आईआईटी आईएसएम धनबाद की ओर से गांधी जयंती के अवसर पर साइकिल रैली निकाली गई। इस दौरान आईआईटी आईएसएम के निर्देशक ने लोगों को जूट के थैले का उपयोग करने का संदेश दिया। बारिश के बावजूद उनकी रैली जारी थी। उन्होंने भीगते हुए लोगों से बताया कि प्लास्टिक कितना हानिकारक है। पंकज से पुलिस ने पूछा, जेल में बंद चितरंजन से फोन पर अवधेश की कैसे कराई बात। जमीन कारोबारी अवधेश को 14 सितंबर को छह गोलियां मारी गई थीं। इस हमले के मुख्य चितरंजन कुमार, उसके आरोपी पुत्र हर्ष कुमार, कर्मचारी पंकज कुमार गुप्ता, नवाज अख्तर व सोनू कुमार सिंह उर्फ गुड्डू को तीन दिनों की रिमांड पर लेकर पुलिस पूछताछ कर रही है। उनसे डीएसपी के साथ कांके पुलिस द्वारा पूछताछ की जा रही है। पंकज कुमार गुप्ता ने अवधेश की चितरंजन से फोन पर बात कराई थी। उसके अगले दिन ही अवधेश पर हमला हुआ था। उस समय चितरंजन बेऊर जेल में था। अब पुलिस जेल में रहते हुए चितरंजन से बात कराने के संबंध में पंकज से पूरी जानकारी ले रही है। दोनों को आमने सामने बैठाकर यह पूछा जा रहा है कि जेल में रहते हुए उसने कैसे फोन पर बात कराई। राज्यपाल व इन्फोसिस के को फाउंडर ने बीआईटी मेसरा के 17 गोल्ड मेडलिस्ट को किया सम्मानित। शिक्षा एक सतत चलने वाली प्रक्रिया है, यह सिर्फ संस्थान तक सीमित नहीं रहती। सीखने की प्रक्रिया जीवन भर चलती है। खुद को बेहतर बनाकर ही सामाजिक पहचान मिलेगी। ये बातें राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने बीआईटी मेसरा के तैंतीसवें दीक्षांत समारोह के दौरान कही। वह जीपी बिरला ऑडिटोरियम में आयोजित दीक्षांत समारोह में बतौर चांसलर पहुंचे थे।
जहां पहली बार संस्थान के सात campus BIT Mesra, Patna, Deoghar, Lalpur extension, Noida, Jaipur और यूनिवर्सिटी पॉलिटेक्निक के 1700 विद्यार्थियों ने डिग्रियां हासिल की। इस मौके पर राज्यपाल ने कहा कि डिग्री हासिल करने के बाद असली जीवन यात्रा शुरू होती है, जिसमें बेहतर कर्म करते हुए परिवार और समाज का विकास कर सकेंगे। शैक्षणिक संस्था शिक्षा के साथ सामाजिक दायित्वों के निर्वहन की सीख देती है। समय समय पर इसमें सहयोग कर अच्छा नागरिक बन सकेंगे। बालूघाट तालाब और बाजार से ग्राम सभा वसूलेगी टैक्स। झारखंड में पेसा कानून लागू होने के बाद बालूघाट से शुल्क, तालाब लीज से राजस्व, बाजार प्रबंधन शुल्क ग्राम सभा वसूलेगी। यह राशि ग्राम कोष में जमा होगी। ग्राम कोष के बारे में नियमावली के अध्याय सात में विस्तार से जानकारी दी गई है। झारखंड की पंचायत राज व्यवस्था में पेसा कानून अब तक लागू नहीं है। झारखंड में झारखंड पंचायत राज अधिनियम 2001 लागू है, लेकिन झारखंड में पेसा कानून की नियमावली बनने के कारण पेसा कानून लागू नहीं हो पाया है। लंबे अरसे से इसकी मांग की जा रही है। राज्य सरकार ने लंबे अंतराल और लंबी प्रक्रिया के बाद आम व खास लोगों से सुझाव और सलाह लेकर पेसा कानून के तहत झारखंड पंचायत उपबंध पेसा नियमावली 2022 के प्रारूप को अंतिम रूप दिया है। विधि विभाग से मंजूरी से यह कैबिनेट से पारित होते ही अधिसूचना की तारीख से राज्य में लागू हो जाएगी। गिरिडीह में बेंच डेस्क विवाद से जुड़े ऑडियो वायरल मामले में मुखिया और हेडमास्टर के खिलाफ मामला दर्ज। स्कूल में बेंच डेस्क की खरीदारी से जुड़े गड़बड़ी मामले में महेश लुंडी के मुखिया शिवनाथ साहू और बदडीहा स्कूल के हेडमास्टर दीपक सिन्हा की बातचीत से संबंधित वायरल ऑडियो मामले में डीसी और सदर विधायक का नाम लिए जाने को लेकर रविवार को कार्यपालक दंडाधिकारी रणवीर कुमार ने मुखिया और हेडमास्टर दोनों के खिलाफ मुफस्सिल थाना में केस दर्ज कराया है। इसकी पुष्टि कार्यपालक दंडाधिकारी रणवीर कुमार ने करते हुए बताया कि डीसी और सदर विधायक सोनू को लेकर हेडमास्टर के साथ मुखिया शिवनाथ साहू के बीच कुछ ऐसी बातचीत हुई, जिसमें मामला सीधे तौर पर मानहानि का सामने आया है। इसी आधार पर दोनों के खिलाफ केस दर्ज कराया गया है, जबकि डीसी विनय कुमार पर लगे आरोपों की जांच फिलहाल चल रही है। इस मामले में उन्हें बहुत अधिक जानकारी भी नहीं है। झारखंड के शराब दुकानों में ली जा रही है एमआरपी से अधिक कीमत, सचिव के निर्देश के बाद भी नहीं लग रही लगाम। झारखंड में एमआरपी से अधिक कीमत पर शराब बेचे जाने का मामला प्रतिदिन सामने आ रहा है। उत्पाद विभाग के बार बार निर्देश के बाद भी इस पर रोक नहीं लगी है। वहीं राजधानी रांची में भी शराब दुकान में अधिक राशि की मांग की जा रही है। रातू रोड चौराहा स्थित शराब दुकान में रविवार को दो सौ साठ रुपए की शराब दो सौ सत्तर में बेची गई। ग्राहक के विरोध करने पर सेल्समैन ने कहा कि दो सौ सत्तर रुपये देना होगा। इससे संबंधित वीडियो वायरल है। यह स्थिति एक दुकान की नहीं बल्कि अधिकतर दुकानों की है। विभागीय सचिव ने पिछले दिनों समीक्षा बैठक के दौरान पदाधिकारियों को अधिक कीमत लेने पर रोक लगाने व कार्रवाई करने का निर्देश दिया था, लेकिन इस पर रोक नहीं लग पा रही है।
आजसू पार्टी ने भी सरना धर्मकोड की मांग उठाई। आजसू पार्टी ने महाधिवेशन के आखिरी दिन रविवार को 24 सूत्री राजनीतिक प्रस्ताव पारित किया। इसमें सरना धर्मकोड लागू करने की मांग भी शामिल है। इसके अलावा अंतिम दिन सुदेश महतो को फिर से पार्टी का सर्वसम्मति से अध्यक्ष चुना गया। राजनीतिक प्रस्ताव में अनुसूचित जनजाति को बत्तीस, अनुसूचित जाति को चौदह तथा पिछड़ी जाति को सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण की मांग की गई है। स्वशासन, भ्रष्टाचार मुक्त प्रशासनिक व्यवस्था का संकल्प लिया गया है। वृहद झारखंड की मांग में बंगाल व ओडिशा के कुछ जिलों को शामिल करने के साथ इन क्षेत्रों के लिए स्वायत्त परिषद की मांग रखी गई है। साथ ही झारखंड विधानसभा की सीटें एक सौ बासठ करने और विधान परिषद के गठन की मांग की गई है। प्रस्ताव में झारखंड आंदोलनकारियों को सम्मान, नौकरी व पुनर्वास की मांग और अल्पसंख्यक समुदाय के आर्थिक सामाजिक विकास करने को प्रमुखता से लागू करने की बात शामिल है। इसके अलावा खनिज पर निर्भरता कम करने, औद्योगिक इकाइयों में महिलाओं को पचास फीसदी आरक्षण का प्रस्ताव भी पारित किया गया है। एचईसी प्रबंधन वार्ता को हुआ तैयार। एक साल से कर्मचारियों के आंदोलन के बाद उनकी मांगों पर विचार के लिए एचईसी प्रबंधन तैयार हुआ है। इस सप्ताह प्रबंधन और एचईसी की यूनियनों के साथ वार्ता होने वाली है। इसमें वेतन भुगतान समेत अन्य मुद्दों पर सहमति बनाने का प्रयास किया जाएगा। कर्मचारियों के आंदोलन के बाद प्रबंधन ने ईएसआई के लिए राशि का भुगतान किया है। इससे ठेका श्रमिकों को राहत मिली है। प्रबंधन से वार्ता के मुद्दे तय करने और उसमें सहमति नहीं बनने पर आंदोलन की अगली रणनीति तय करने के लिए सोमवार को हटिया कामगार यूनियन कार्यालय में एचईसी की यूनियनों की बैठक होगी। यूनियनों की ओर से तत्काल बकाया वेतन भुगतान, प्रमोशन, कैंटीन सुविधा बहाल करने या कैंटीन भत्ता देने की मांग की जाएगी। यूनियनों की ओर से दुर्गा पूजा के पहले वेतन भुगतान का दबाव बनाया जाएगा। बैंक अब एटीएम के कर्मियों का रखेगा ब्यौरा। झारखंड में एटीएम में सेंधमारी की घटनाएं रोकने के लिए अपराध अनुसंधान विभाग सीआईडी के महानिदेशक अनुराग गुप्ता ने बैंकों को कई सुझाव दिए हैं। उन्होंने एटीएम के रखरखाव का काम करने वाली आउटसोर्सिंग एजेंसी से काम छोड़ने वाले कर्मचारियों की सूची रखने, एटीएम में लगे कैमरों की गुणवत्ता व डीवीआर की क्षमता बढ़ाने, एटीएम को जियो लोकेशन से लैस करने को बैंकों से कहा है। साथ ही यह भी कहा है कि एटीएम के आसपास रहने वालों, दुकानदारों व सोसाइटी के लोगों से सीसीटीवी कैमरे लगाने का बैंक आग्रह करे। झारखंड की और खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ। हमारे चैनल news jharkhand पर चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ बेल आइकन को प्रेस करें। नमस्कार।